तो फाइनली ढूंडी लिया आपने, हाँ मुझे उम्मीद थी आप ढूंड दोगे, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा Classics History, Chapter No.3 in the earliest cities, चलो सुरू करते हैं मैं हूँ अजे और आप देख रहे हैं CCL Class, हाँ एक चीज बता देता हूँ वीडियो के स्टार् पेज का और प्लेइलिस्ट का दोनों लिंक है, अराम से पढ़ना मजा आएगा, अब यहाँ पर जो कुछ भी यह लिखा हुआ, बस इतना साही है, Chapter में बहुत Short Chapter है, Insert आपको एक क्विक रिविजन देना चाहूं, तो एक मिनिट में Chapter भी खतम हो जाएगा, लेकिन वो कहानी है ना, जो वो मजा नहीं आएगा, देखो, हमें जो है, Insert बता देता हूं, क्या क्या होता है, पहले तो, उसके बाद कहानी डिटेल में करेंगे, Archaeologist यह वो लोग होते हैं, जो प्रूफ्स ढूंडते हैं, पिछले Chapter में हम पढ़ते आए हैं, हमें कुछ साइट्स मिली, हरप कुण होते हैं, वो मिले, दोला वीरा, यहां पे जो है, सहर कुछ अलग तरीके से था, यहां पे तीन बिल्डिंग्स मिली हमें, जबकि हरत्पा में सिर्फ दो बिल्डिंग्स थी, बस, इतना ये समें, अब आप बोलोगे कि भाई, यह तो कुछ हुआ है नहीं, बात ही नह जानी आया, चलो, अब यह तो थी, डैमो आपका, चैप्टर इतना सही है, और हाँ, डैमो में वीडियो बड़ी होती जाएगी, क्योंकि डैमो में मज़ा नहीं आता, पूरे कहानी सुनने में मज़ाता है, तो कहानी सुरू करते हैं, इस वोज़ टाइम अराउंड 4700 येर् और वो खतम हो गई, लेकिन हमें कैसे पता चला, वो खतम हो गई, लगबग 180 साल पहले, लगबग ठीक है, कुछ नहीं है, लगबग है, ओल्मोस्ट 180 येर्स एगो, एक रेलिवे ट्रेक बिचाय जा रहा था, पंजाब में मतलब पंजाब के अंदर, जो कि अभी पाकिस्ता पंजाब का पता हो, तो पंजाब है ना, दो हिस्सों में टूट गया था, थोड़ा सा हिस्सा पाकिस्तान को भी चला गया उसका, तो हर्याना भी पंजाब में से बना, अब जर मैं, बात कर रहा हू कि तो वहां पे जो है, रेलिवे ट्रेक बिचाय जा रहा था, रेलिकी प लेके और अपना घर बना रहे हैं उन्होंने भी खोदना शुरू कर दिया लग गए काम पे यकीन नहीं मानोगे भाई आप मतलब वहां पे इतनी सारी ब्रिक्स मिली यानी इटे कि उनसे उनका पूरा रेलवे ट्रैक बन गया क्या बन गया पूरा रेलवे ट्रैक बन गया कु या सो साल के आसपास की बात है देखो मैं आसपास क्यों बोल रहा हूं बता हूं देखो यह बुक लिखी थी 2005 में अब चल रहा है किस या बाहिस जब भी देख रहे हो तो उस टाइम पे और इस टाइम में 15 साल तो ऐसे गैप हो गया और पता नहीं इन्होंने अपडेट कि कि नहीं किया मैंने जायतर पुक्स देखी है प्रडेटिट नहीं है वो ठीक है लेकिन इसलिए मैं अंदाजा बोल रहा हूं रटने की जरूरत नहीं है बस कहानी सुनो और यह साल तो या रखना भी मत कोई जरूरत नहीं की देखो अब जो है लगवा असी सो साल पहले की ब प्रणे बात यह हुई वहाँ पर जब उसको पूरा साफ किया गया ना पूरी की पूरी सीटी जमीन के निचे से निकल के आई पूरी सीटी यानि की जैसे आपको कोई सहर हो मानी तियों गाउं की बात नहीं कर रहा हूं इतनी बड़ी सीटी एक बाहर निकल आई और जिसमें से जो है कुछ थोड़ा सा जो है मनला थोड़ा तो नहीं काफी जाधा था वो वह हिस्सा जो है रेलिवे वालों ने उड़ा के ले गए उसमें रेलिवे ट्रैक में ठीक है लेकिन फिर भी बहुत बड़ा हिस्सा बचा हुआ था वो जगहती हडपा क्या नाम था पैटर्न जो है वहां पे कुछ और साइट्स भी हमको मिले साइट्स होती है कोई लोकेशन ठीक है जैसे हडपा हो गई उसके अलावा जो है मोहन जोदरो यह दूसरी साइट हो गई तो ऐसे साइट बोला जाता है इनको स्टेंडर नाम में तो यहां पे दो टाइप के महल मिले यह जमीन है ठीक है यह जमीन है हमारी तो यहां पर एक गाउं बसा हुआ यह हो गई उसके चार दिवार यहां पे और यह कुछ घर बने हुए इदर लेकिन कुछ घर ऐसे थे ऐसे किया और इसके उपर यहां पर पूरा बनाया पूरा और इसके चार दिवारी कर दिया तो य यहां पर हमें, कुछ है, जो चीज иногда देखने को मिले हमें उनसे यह अंदाजा लग गया कि राजा लोग थे वो रहेंगे और गरीब लोग तुर नीचे पर रहेंगे कisी पैटन यहां पर देखने को भी लिया यानि कि यहां रहते होंगे अंदाजा है ठीक है है और यहां पे कोई रूलर होगा उनका जो भी था और रहता होगा ठीक है कहानी समझ में आ गई घर मिले यहां पे पूरे पूरे घर बसे हुए थे और हर घर मतलब घर तो क्या घर का भी डिजाइन बताऊंगा कैसा है मतलब आप यकीन नहीं करोगे कि हमारा जो आज की टेकनोलोजी है आज का जो गाव है वो हडपा का भाई है यानि हडपा से मिलता जोलता है ठीक है वह बात में पताऊंगा लेकिन कहानी आगे कॉंटीनियो करते हैं हर घर मतलब जो भी यह वाला हिस्सा था कैटा डेल या फिर हमला कर देता होगा आपस में तो इस वजय से भी हो सकता है यहां पर चार दिवारी करी गई होगी जो भी था उनका लोजिक था उनको पता क्यों करी हम तो क्या ही तुक्के मारे अब बैठके वाँ पे अब हम बात करते हैं इनकी बात करते हैं घरों की इनके जो होम्स थे व मतलब एक balcony मिलती यह balcony है यहाप एक वैल होता वैल का मतलब कुवार्ट ठीक है चाहसे पानी निकालते उसके लावा एक कमरा इधर एक कमरा इधर ऐसे ऐसे सा कुछ बना होता कुछ जो है नहीं थी electricity नहीं थी तो जैसे विता उन्होंने अपने हिसाब से सही जुगाड कर रखा था उसके अलावा जो यह घर ते ना कुछ जो आप अगर आपने चंदीगड का जो पड़ाओगा तो वह उल्मुस्ट इसके हडपा के जैसा सिमिलर और चंदीगड जो सहर है वह फेमस एपनी ब्यूटी के लिए जानते ही हो अब उसके पैटरन के लिए बहुत फेमस है वह यानि कि सेम पैटरन ऐसा था देखो बताता हूं मैं जो गलियां थी ना वह ऐसे जो गलियां थी ऐसे कुछ बनाए गई इनके दोनों तरफ घर लगे होते हैं ठीक है इसमें से एक बड कि उन्होंने जो नालियां थी नालिया तो हर घर में से निकलता है पानी तो वेस्ट तो जाएगा ही जाएगा तो जो नालिया थी ना वह भी इतनी खूबसूरत बिल्कुल ऐसे जैसे आजकल गाउं में बनती हैं सेहरों में बनती हैं सेम ऐसे पैटरन पे पहले चोटी नाल कुछ में नहीं मिलती लेकिन गाउं में खुले मिलते हैं नाले भी उन्होंने पूरा नाला नाली सब ढग रखा था विल्कुल समझ रहे हो मतलब उनको साफ सफाई की बहुत चिंता रही होगी यह चीज थी यहां पर ठीक है यह चीज जाननी जरूरी थी और कहानी में मज़ा तो आई रहा होगा अब तो यह चीज मैंने बता दी है और यहां पर इनको बोलते हैं उनको बोलते हैं इंग्लिश में ड्रेंस क्या बोलते हैं ड्रेंस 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 ठीक है नालिया नाले जो भी है बिग ड्रेंस लोवर ड्रेंस स्मोल ड्रेंस ऐसे बोलते हैं ठीक है यह pattern था हडपा का हडपा के जैसे और भी बहुत सारी इलाके थे अब यह सारी जो कहानी है ना इंडिया अगर आपको पता है इंडिया चोटा सा मैप बनाता हूं इंसोर्ट वाला तो उस मैप से आपको थोड़ा और आइडिया लगेगा कि कहा हो रहा था यह सारी क्रिया यह वाला हिस्सा था ने यह वाला इदर वाला यह यह वाला तो इसमें था सारा कुछ ठीक है हडपा भी यहीं पर पाकिस्तान देखनो ना पाकिस्तान कहां पर पड़ता है अब यह बात आती है मोहन जोडर की एक दूसरी जगए है यहां पर हमको एक great बात मिला बात का कि वो बना हुगा था खुबसूरत था डिजाइन अच्छा था कमाल की बात आप जानोगे तो चोंक जाओगे ये जो है बनाया गया था पक्की इंटों से ठीक है ब्रीक्स से बनाया गया था उसके अलावा जो है उसके उपर पलास्टर किया गया और नेचुरल तार इसके उपर चड़ाएगा तार कुल जो होता है तो वो उसके उपर लेड़ था यानि कि कुल मिला के पानी बहार निकलने गा चांसी नहीं पानी लीकी नहीं होगा इतना पक्का जुआड इंटों ने कर रखा था और वो जो great बात था वो आज तक भी सही सलामत हमको देखने को मिला है उस great बात के कुछ खास बात आपको बता देता हूँ जो कि आपके लिए जरूरी है माईने रखती है थीक है तो हडपा हो गए न हमारा हडपा याद रेगा न लब यह सी झां हीम पाइंदर देखां अब बात करते हैं ग्रेट बात की यह जो UK democracy वाञेञे वाँस आ यहां पर देखने को मिलते हैं याद कि हवण कुंड मत वाला तरहados देखने कोनिते है होंगे या फिर कोई occasion वहां पे रहता होगा मतलब occasion का मतलब है कोई festival या फिर उस time पे जब भी कुछ होता होगा इसमें पानी भरा जाता होगा और उसके बाद इसमें नहते होंगे बड़े राजा लोग और फिर पानी को निकाल दिया जाता होगा ऐसा कुछ रहा होगा इसको बोलते ह है great bath of Mohanjodaro Mohanjodaro के अंदर सबसे famous चीज है ये क्या great bath of Mohanjodaro वैसे हडपा का क्या था अदपा की पूरी city famous है इसका सिर्फ great bath famous है अब देखते हैं आगे हमें कुछ और जगह मिली काली बंगा तीचा है ये बंगा ये आएगा I can रेगा है न ठीक है इसमें आएगा लेकिन स्पेलिंग में ठीक है काली बंगा लोथल यहां पे हमको फायर अल्टार्स देखने को मिले फायर अल्टार्स का मतलब होता है कि आग जो रीशी मुनी करते थे न वो आपने फिल्मों में या कहीं देखा होगा वो ऐसे बना होता पास का में यह भी मिला है अब आपके मन में सबसे बड़ा सवाल कि है कि हमें कैसे पता चला कि यह लगभख इतने 100 साल पुराना है हजार दो हजार पांच जार जितना भी बता है इनोंने 4700 साल पुराना बता है तो यह हमें कैसे पता चला इतना पुराना है देखो पहली बात हम तुक्का मार रहे हैं दूसरा हमने कार्बन टेस्ट किया हुआ है कार्बन टेस्ट यह होता है कि उसमें यह पता लग जाता है कि अब यहां पर जो है, क्या आपको लगता है, क्या वहां के लोग शिर्फ घरों में रहते होंगे, क्या उनके पास जुएलरीज नहीं थी, खाने के क्या सोर्शिज थे, बहुत सारे सवाल हमारे मन में आते हैं, जब हमें एक पूरा सहर दफन हुआ मिलता है, सवालों के जवाब देते हुए, हिस्टोरियन्स कुछ कहानिया बताते हैं, अंदाजे लगा रहे होते हैं, हमें कुछ प्रूफ मिले हैं, कुछ क्या बहुत सारे मिले हैं, मतलब पूरा सहर दफन होगा, तो भाई प्रूफ ही प्रूफ, अब उनमें हमें खास प्रूफ मिला है, एक तो खाने का, वो लोग वीट, राइस, ठीक है, यह ज़्यादा खाय जाते थे उनके टाइम पे, यानि कि वो अगरिकल्चर करते थे, उसके अलावा हमें कुछ कबरे मिली हैं, जिनके अंदर भीडबकरिये, जानवर्स भी मिले हैं, यानि कि उन लोगों के अंदर हर्डर्स भी थे, उन्होंने जानवर भी पाले होंगे, उसके अलावा, ये लोग ज्वैलरीज के भी सोकिन थे, हमें जो है, वहाँ से गोल्ड को पर, और भी बहुत सारी जो मैटल्स थी, उनके सबूत मिले हैं, उनके कुछ आर्चिटेक्चर्स, डिजाइन्स मिले हुए हैं, ठीक हैं, तो यहाँ पर बताते हैं, गोल्ड और शिल्वर ओर्नामेंट, मतलब ओर्नामेंट समझते हैं, जो आप बूसन टाइप के होते हैं, तो गोल्ड सिल्वर के ब्यूटिफूल बिड्स, मन के जो होते हैं, मुतिशे जो होते हैं, वो हमें मिले हैं यहाँ से, मतलब की भाई, यह पूरे मतलब एडवांस सिविलाइजेशन थी, और अगर यह रहती हैं आज के टाइम पे, तो कहां होती, यह सवाल लोगों के मन में उठते हैं, यानि कि यह सब्वेता अखिरकार कैसे विलूप्त हो गई, यह भी सवाल जानें हैं, क्यों कहां कैसे गायब हो गई यह, तो हमें जो है बहुत सारी ज्वैलरीज मिले हैं, खुल मिला के ठीक हैं, अर्केलोजिस ने ढूंट के निकाला, अब यहां पे हमें कोटन भी उगाया जाता था, यह लोग कपड़े भी पहनते थे, कोटन के सबूत मिले हमको मिहरगड में, साथ हजार साल पहले वहां पे कोटन को उगाना शुरू कर दिया गया था, यानि कि हड़पा से भी पहले, इसका मतलब यह हुआ कि यह लोग जहां तक भी है कोटन भी उगाते होंगे, जब इससे पहले उगाता, अब यहां पे हमें कुछ कलाकरतिया मिली हैं, वो ऐसी वैसी नहीं है, उनके अंदर बहुत अच्छी कलाकारी है, जो आज के टाइम पे आप नहीं कर पाऊगे, और वेसी बात है, आज के टाइम पे बहुत टाइम बरबाद होता है, उन कलाकारीयों को करने में, यह वही लोग कर सकते हैं, जो स्पेसिलिस्ट होते हैं, टाइट के लोग जो उस चीज के मास्टर्स होते हैं, यानि कि अब मैं पढ़ा रहा हूँ, तो मैं एक नोर्मल सा बंद आऊँ, ठीक है, एडवांस नहीं हो कि कुछ भी पूछलो मेरे से आके, कि मैं बता जूँँ आपको, वो होता है मास्टर, वैसे ही कोई कोंप्यूटर का मास्टर होता है, यानि कि टीचर वाला मास्टर अलग होता है, ठीक है, वो अलग होता है, मास्टर मास्टर अलग होता है, मास्टर वाला जो है, वो क्या करता है, उसको सारी नोलिज होती है, ओल्द आराउंड, यानि कि कोई मुर्ती बनाता है तो पेंटिंग करता है तो उसको उस फिल्ड में विल्कुल मास्टरी हुई होती है वह बहुत फास्टली कर सकता है उसके कंपेर में दूसरे लोग करी नहीं सकते उस काम को मतलब next level masterpiece वह बना सकता है बोल सकते हो और हमें हडपा की जो civilizations थी वहा यहां पे जहां तक भी स्पेशलिस्ट लोग रहते होंगे उसके अलावा जो है यह कंफर्म नहीं हो पाया कि वह मैंस ही दे या मैंस भी उस टाइम पे जो स्पेशलिस्ट रही हैं तो यह कुछ पक्का नहीं है अब जो हडपा था आपने जाना वह इस्तमाल करते थे कोपर गो सब्सक्राइब कर यह कोटरी सामान वहां से नहीं नहीं ती जो भी रहा उन welche नहीं हां वह मंगाथे थे को मिलाकर हमें समझ में आई ऊब्हुत सारी सीज़ता स्धें अनुञताहुत करते लिए से भी मंगाई हुई हमें वह प्रूफ मिले हैं कि वहाँ पे वह नहीं थी अब बात आती है फूड फूर्दा पीपल इन दा सीटी वह लोग जो सहरों में हडपा जैसे सहरों में रहे रहे थे उस टाइम पे उनके लिए खाना कहां से आता था कोन उगाता था जैसे हम विलेज जो उगती अपनी तो रखनी थी बाकी जो है सहर जाके किसी चीज के बदले कुछ दूसरी चीज वह लेके आजाया करते थी ऐसे होता था और उस टाइम का फेमस वेपन आपको पता है पिछले चैप्टर में हमने पढ़ा था कुछ एजिस के बारे में ठीक है तो उस टाइम इसलों पे ज्यासतर जो चीज थी वह स्टोंस की बने होती थी किसकी स्टोंस की लेकिन हमें यहां पर कुछ हतियार मिला जिसको बोला जाता है पलो का मतलब होता है हल जो खेती करते हैं सिरफ उसके अंदर क्या होता है मैं बताता हूं एक अलोहे की ऐसे रोड होती है 70 साल पहले आज से करंट टाइम तो हल इस्तेमाल किया जाता था और ये जो है हमें मिला है हडपा के टाइम पे भी उस टाइम पे भी जो है हल होते थे ओ माई गोड दिस इस सो क्यूरियस ठीक है अब यहां पे हमें एक सीटी मिली है लास्ट टोपिक रहा गया आपके चैक्टर का डोला वीरा यहां पे जो है हमने जाना यहां पे जो है हडपा दो हिस्सों में थी उपर एक बड़ा उंचे वाला हिस्सा एक कैटडिल जिसको बोल भरे थे लेकिन यहां पे जो धोला वीरा थे इसको तीन हिस्सों में बटा पाया हुआ हम ने याया में कि इस्से बाट रखे हार की मंडियन आज का ट्रेड होता है वैसे जो है यहां पर कुछ ज्वैलरी की ट्रेडिंग होती होगी यहनि की जो हमें सबूत मिले हैं यहां पर बहुत सारे मनके और इसके अलावा सोने के आपूशन यह सारी चीजें हमको यहां से मिली है इसका मतलब यहां पर कुछ बड़ा के दरत बड़ा काम होता होगा बड़े स्केल पर जो कि बाहर दूसरे सीटी जा हडपा जैसी सीटी में बेजा जाता होगा जो भी उस टाइम पर रहिए होगी किसको पता है कौन सी सीटी थी कहां थी क्या थी बात आती है कैसे खतम हो गई इतनी एड़वांस इसका मतलब यह जो सिविलाइजेशन थी यह पूरे चैक्टर के अंदर जो हमने पढ़ा यह सब कुछ पांसो साथ सो साल में बरबाद हो गया यकीन नहीं हो रहा मतलब इतनी एडवांस सिविलाइजेशन आखिरकार कैसे बरबाद हो गई आर्केलोजिस्ट ने बहुत दिमाख लगाया उससे ज्यादा दिमाख लगाया हिस्टोरियंस ने जो कहानी बना रहे थे जो बता रहे थे आखिर अंदाजा लगा रहे थे कि कैसे हो सकता है यह सब लोगों की अपनी अपनी राय थी कुछ लोग बोलते कि यहां पर जो है कि नहीं वह उनकी बातों पर क्यों कि भाही इतनी एडवांस सिविलाइशन चारो तरफ दिवारे पक्के घर पूरा पानी का भी सही सिस्टम तो कैसे शिरफ एक नॉर्मल सी रिवर उनको उड़ा सकती है पूरी सिविलाइशन को उड़ा सकती है यार ऐसे नहीं होता अब तो उसके बुखे मर गए सारे के सारे वा उसके अलावा कुछ और अंदाजे भी लगा सकते हैं अंदाजे मैं भी लगा सकता हूं लेकिन इसकी जरूरती नहीं है यार वह सिविलाइशन थी और वह खूब सुरत थी उस टाइम पर हम से ज्यादा एड़वांस थी और वह civilization में हमें आगे proof देखने को नहीं मिला सबके अपनी इपनी राय है कोई किसी की राय पे सहमत नहीं हो पाता और आपकी क्या राय है इस बारे में मैं सोच के जरूर से बताना अगर राय दे सकते हो तो चलो अब वीडियो खतम करते हैं चैप्टर में मजा आया कहानी में अगर म कराएंगे चिंता की क्या बात है सब्सक्राइब करो साथ में घंटी दबाओ ताकि आप बिल्कुल अपडेट टाइम से पाओ